हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का Sunil Autocar में। सो आज हम लोग बात करने वाले हैं नेक्स्ट जनरेशन MG Hector के बारे में। एंड ये देख रहे हैं आप हेक्टर का Sharp Pro Diesel वेरिएंट, तो आज इसी को डिटेल में कवर करेंगे। एंड ये आप इसका फाइव सीटर वाला ऑप्शन देख रहे हैं एंड इसी के साथ आपको इसमें सिक्स सीटर सेवन सीटर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। डीजल पेट्रोल दोनों इंजन ऑप्शन एंड डीजल में आपको सिर्फ मैनुअल का ऑप्शन मिलता है एंड पेट्रोल में जाएंगे तो आपको इसमें सीवीटी ऑटोमेटिक का ऑप्शन मिल जाएगा एंड पेट्रोल के साथ ही आपको इसमें एडास लेवल टू के सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं। अभी आएंगे फ्रंट की तरफ, तो फ्रंट से भाई एकदम एग्रेसिव ब्रॉड से लुक्स यहाँ पे आपको मिलते हैं एंड इसकी फ्रंट ग्रिल भाई एकदम अलग लग रही है, डिफरेंट एकदम बढ़िया से लुक्स मिलते हैं इसकी ग्रिल की वजह से। प्राइस रेंज इसकी स्टार्ट हो जाएगी चौदह लाख तिहत्तर हज़ार से, टॉप मॉडल में जाता है पच्चीस लाख के आसपास तक। वेरिएंट्स आपको इसमें मिलेंगे smart, sharp pro, savvy pro जैसे। एंड अभी आएंगे फ्रंट प्रोफाइल की तरफ, तो यहाँ से भाई एकदम खुखार लगती है, अंदर जाएंगे ना तो पूरा लग्जरी फील आएगा। तो सबसे पहले आएंगे फ्रंट प्रोफाइल में, तो यहाँ पे बड़ा सा एमजी का लोगो, थ्री सिक्सटी कैमरा मिलेगा। तो आगे फ्रंट में भी ग्रिल में आपको कैमरा, ये इसकी डायमंड ग्रिल आपको दी जा रही है जो देखने में एकदम काफ़ी गजब की लगेगी। यहाँ पे इसके देखेंगे D R L, T R L, indicator दोनों वर्क करते हैं ये। यहाँ पे आपको मिलेंगे इसका ऑटोमेटिक प्रोजेक्टर, एलईडी हेडलैम्प्स का पूरा सेटअप एंड एलईडी में ही इसके फॉग लैम्प्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो पूरा सेटअप यहाँ पे एलईडी का रहेगा इस कार में। यहाँ पे रहेंगे इसके सेंसर्स इसके फ्रंट बम्पर में। साइड में आते हैं तो यहाँ पे दिखेगा टोइंग का ऑप्शन। यहाँ पे अगर पेट्रोल ऑटोमेटिक में जाएंगे ना तो आपको रडार भी देखने को मिल जाएगा जो आपको डीजल मैनुअल में देखने को नहीं मिलेगा। तो रडार वाले फीचर्स के लिए आपको इसके पेट्रोल ऑटोमेटिक वेरिएंट के साथ जाना पड़ेगा। यहाँ पे देखेंगे तो सेंसर्स आपने देख लिया फ्रंट वाले बम्पर में। यहाँ पे क्रोम फिनिश भी आपको देखने को मिलती है लोअर ग्रिल में। नीचे इस तरह रहेगा इसका पूरा front engine guard and suspension setup. Ground clearance आपको इसमें मिल जाता है बेहतरीन सा 192 मिलीमीटर का। इंजन हुड एकदम भाई ब्रॉड सा रहने वाला भड़कीला सा। यहाँ पे रहेंगे इसके रेन सेंसिंग वाइपर्स। और ऊपर की तरफ बढ़ेंगे जब रूफ की तरफ तो यहाँ पे बढ़िया सी moon roof and shark antenna, roof rail से सारी चीज़ें। साइड से भी देख रहे हैं ना, डायमेंशन एकदम ब्रॉड सी रहने वाली है। एंड डायमेंशन वाइज अगर इसको कंपेयर कर लेना XUV700 या टाटा हैरियर से तो भाई किसी से भी कम नहीं है। लुक्स वाइज देखिए, फीचर्स वाइज देखिए, एकदम एडवांस लेवल का आपको यहाँ पे सारे फीचर देखने को मिल जाएंगे इस कार में। यहाँ पे आएंगे तो डायमंड कट बड़े से अट्ठारह इंच के अलॉय व्हील्स आपको दिए जा रहे हैं। एमजी का यहाँ पे लोगो, ऑल फोर डिस्क ब्रेक्स मिलता है। टायर प्रोफाइल दो सौ पंद्रह बड़े पचपन आर अट्ठारह इंचेस के। इतना कुछ यहाँ पे ट्रेवल रहता है। बाकी ब्लैक कलर के यहाँ पे क्लैडिंग और ये इसका ओ आर बी एम यहाँ पे मिलेगी। कैमरे की प्लेसमेंट, थ्री सिक्सटी कैमरा मिलता है एंड ये ऑटो फोल्डेबल रहेंगे। इंडिकेटर्स की भी प्लेसमेंट इसी में देखने को मिल जाएगी। डोर हैंडल सारे आपको क्रोम फिनिश में मिलेंगे। की लेके जाएंगे ना गाड़ी के पास तो अपने आप अनलॉक हो जाएगी कार। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको दिए जा रहे हैं disc brakes and diamond cut alloys काफ़ी अच्छे से लग रहे हैं। यहाँ पे जो आपको देख रहे हैं ना डोर क्लाइडिंग बिडिंग वगैरह, तो यहाँ पे भी बड़े आपको एमजी का पूरा फुल फॉर्म लिखा हुआ दिखता है जो काफ़ी अच्छा सा लग रहा है। ऊपर आएंगे तो यहाँ पे ये वाली बिडिंग, ये भी पूरा एकदम इसके लुक्स को चार चांद लगा रही, इनहेंस कर रही है। यहाँ पे शार्क एंटीना, बढ़िया सी सनरूफ, रूफ रेल्स, ये सारी चीज़ें ऊपर की तरफ। साइड से भाई देखेंगे ना तो डायमेंशन काफ़ी तगड़ी सी लगती है देखने में। जब रियल लाइफ में आप इसको देखेंगे ना तो वो और ही गजब की लगेगी ये पूरी कार। अभी बात करेंगे इस कार की लेंथ के बारे में तो छियालीस सौ निन्यानवे मिलीमीटर की लेंथ, अट्ठारह सौ पैंतीस एम एम की विड्थ एंड सत्रह सौ साठ एम एम की हाइट मिल जाती है इस कार की। आप चलेंगे इसकी बैक प्रोफाइल की तरफ, वहाँ से देखते हैं तो भाई साहब क्या ही गजब की पूरी कनेक्टिंग बैकलाइट, एकदम ब्रॉड मस्कुलर से लुक्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं इस एमजी हेक्टर के। तो अभी आएंगे पास से देखते हैं इसका पूरा क्या कुछ रहेगा। बड़ा सा एमजी का लोगो यहाँ पे दिएगा, पूरी कनेक्टिंग बैकलाइट, एलईडी लाइट्स यहाँ पे रहेंगी, रिवर्स पार्किंग कैमरे की यहाँ पे प्लेसमेंट।
ऊपर की तरफ आएंगे तो यहाँ पे इसका रियर वाइपर, डिफॉगर, यहाँ पे high mount stop lamp, integrated spoiler, shark antenna. नीचे यहाँ पे बड़ी सी आपको मिलती है हेक्टर की बैजिंग। और बम्पर की तरफ आएंगे तो यहाँ पर रहने वाले इसके फॉग लैम्प्स एंड रिफ्लेक्टर्स वगैरह यहाँ पे देखेंगे चार पॉइंट्स आपको मिल जाएंगे सेंसर्स के। इसी के साथ क्रोम का यूज़ भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जो काफ़ी बेहतरीन सा लग रहा है। नीचे की तरफ यहाँ पे इसकी लेफ्ट साइड में एग्जॉस्ट पाइप, स्पेयर व्हील की प्लेसमेंट देखेंगे यहाँ पे नीचे की तरफ आपको दी गई है। बाकी ग्राउंड क्लियरेंस मैंने आपको बता दिया एक सौ बानवे मिलीमीटर का मिलता है। और अब चलेंगे कार के हम लोग बूट स्पेस की तरफ। तो यहाँ पे बढ़िया से आपको इलेक्ट्रिक टेलगेट मिलेगा, आपने बटन को प्रेस करके छोड़ देना है, देन अपने आप भाई खुल जाएगा इसका टेलगेट। एंड यही काम आप अपने की से भी कर सकते हैं। अगर की आप पास लेके आएंगे ना इसके, थोड़ी देर खड़े रहेंगे बूट स्पेस के बाद तो ऑटोमेटिक अनलॉक हो जाएगा, खुल जाएगा, पूरा ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे मिलने वाला आपको इसमें पाँच सौ सत्तासी लीटर का बूट स्पेस, 587 लीटर का। एंड इसको चाहें तो आप हटा भी सकते हैं, पूरा कवर भी कर सकते हैं खींच के, तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि किस तरह आपको यूज़ करना है। और ये आपको सिक्सटी फोर्टी रेशियो में सीट फोल्ड हो जाएंगी, तो अभी आपको फोल्ड करके दिखाते हैं गजब की चीज़ यहाँ पे। अगर मान लीजिए आप लॉन्ग ट्रैवल कर रहे हैं ना, तो अभी देखिए पूरा फ्लैट हो गया ना, आप आराम से बिस्तर लगा के भाई दो लोग लेट जाएंगे, इतना स्पेस। एंड सेंटर में बड़ी सी आपको टच स्क्रीन मिलती है चौदह इंचेस की, तो पूरा आपको व्यू टीवी वाला मिलेगा, टैबलेट समझ लीजिए इसको एक तरह से। तो आराम से दो लोग लेट भी जाएंगे भाई, इतना बड़ा सा स्पेस मिलता है आपको इस कार में। यहाँ पे देखेंगे तो इस तरह कुछ रहेगा पूरा प्लेसमेंट। तो यहाँ पे अगर चाहें तो छोटा मोटा सामान भी रख सकते हैं अपना। तो ये था इसका बड़े सा बूट स्पेस इस सेगमेंट के हिसाब से। बाकी स्पेयर व्हील मैंने आपको दिखाई दिया, नीचे की तरफ यहाँ पे इसकी प्लेसमेंट की गई है। तो इलेक्ट्रिक टेलगेट मिलेगा। बाइक की के फंक्शन काफ़ी अच्छे हैं, जैसे कि इसके पास लाएंगे ना, यहाँ पे खड़े होंगे तो ऑटोमेटिक ये पूरा खुल जाएगा बूट गेट। इसके पास जब थोड़ी देर खड़े रहेंगे एंड की को ले जाकर आप गाड़ी के पास जब पहुंचेंगे ना तो अपने आप अनलॉक भी हो जाती है, जिससे आप डिस्टेंस मेंटेन करेंगे तो अपने आप गाड़ी लॉक भी हो जाएगी। तो ये कुछ इसके की के फंक्शन रहेंगे। बाकी व्हील बेस आपको इसमें दिया जाता है सत्ताईस सौ पचास मिलीमीटर का। कंपटीशन इसका होता है Tata Harrier and Mahindra X V seven double O and Hyundai Alcazar जैसी कारों से। लेकिन भाई इसका क्या कहना है, लुक्स तो एकदम देख रहे हैं ना ताबड़तोड़, इसका फीचर्स भी आपको मिलते हैं एडास लेवल टू के। Features wise, looks wise, comfort wise feel आपको पूरा लग्जरी आएगा इस कार में। फ्यूल का फिलर यहाँ पे साठ litre fuel tank capacity. Handles आपने देख लिए, यहाँ पे भी कैमरा because three sixty camera मिलता है आपको इस कार के अंदर। अभी चलेंगे अंदर तो यहाँ पे देख रहे हैं ना, रिक्वेस्ट सेंसर तो दिया गया, बट आपके पास अगर किए ना तो ऑटोमेटिक अनलॉक हो जाएगी आपकी कार। डोर पैनल पूरा डुअल टोन में, डैशबोर्ड का पूरा व्यू देख रहे हैं ना, लेदर की बढ़िया से आपको यहाँ पे सीट्स मिलने वाली हैं, इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल। यहाँ पे दिए गए चारों पॉइंट के कंट्रोल्स, लॉक अनलॉक के बटन्स। यहाँ पे इसका डोर ओपनर, ट्विटर्स, इन्फिनिटी की आपको ब्रांडिंग मिलती है, उसी के स्पीकर्स एंड ट्विटर्स देखने को मिल जाएंगे। बॉटल होल्डर, डोर में चीज़ देख रहे हैं ना, ये काफ़ी सही सी भाई रहने वाली है। एंड इधर आएंगे सीट्स की तरफ, तो व्हाइट कलर की बड़े से आपको इसमें लेदर की सीट्स मिलते हैं, इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल, जिनको हर तरह से भाई इलेक्ट्रिक भी एडजस्ट कर पाएंगे, हाइट हो, रिक्लाइन हो, जो भी करना हो आगे पीछे। यहाँ पे O R B M fold and fold adjustment के सारे कंट्रोल्स एंड कौन सा करना है वो सारे आपको स्विचेस यहाँ पे दिए गए हैं। नीचे फ्यूल लीड ओपनर, यहाँ पे आगे का बोनेट खोलने का लीवर, और ये रहे इसके मैनुअल ट्रांसमिशन के एबीसी पैडल्स। और यहाँ पे रहेगी भाई इसकी इसका प्लेट। तो अभी बैठते कार के अंदर, एसी वेंट देखिए कितने प्यार से दिए गए हैं।
बैठने के बाद सबसे पहले की को देख लीजिए भाई, यहाँ पे स्मार्ट की इस तरह रहेगी एकदम प्रीमियम सी, जहाँ पे इसमें लॉक अनलॉक बोर्ड खोलने का बटन दिया गया, पीछे एमजी का लोगो, दोनों चीज़ यहाँ पे स्मार्ट रहेंगी। और अभी ऑन करेंगे इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, तो ये फुल्ली डिजिटल यहाँ पे रहने वाला है। इसमें देखेंगे काफ़ी सारी चेक लाइट्स और ये है इस सेगमेंट का सबसे बड़ा टच इंफोटेनमेंट सिस्टम, चौदह इंच इसका दो जो दिया जा रहा है, इसमें फीचर्स भी काफ़ी सारे रहेंगे। एंड अभी आते हैं क्लस्टर की तरफ से पहले स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे काफ़ी सारे चेकलाइट्स, जो भी इन्फॉर्मेशन देखनी है ना, ट्रिप एवरेज माइलेज रेंज, सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगी। टीपीएमएस, ये काफ़ी सारे फीचर्स यहाँ पे देखेंगे, ड्राइविंग टाइम, तो जो भी रेंज वगैरह देखना है ना, सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दिख जाएगी, trip A trip B. And अगर आप इसके पेट्रोल ऑटोमेटिक में जाएंगे तो आपको एडास वाले भी सारे फीचर्स मिल जाएंगे। इधर क्रूज वगैरह के सारे कंट्रोल्स आपको दिए गए हैं। एंड यहाँ पे आएंगे तो एमआईडी वाले सारे कंट्रोल्स रहेंगे, कॉल्स वगैरह के। सेंटर में बढ़िया सा एमजी का लोगो, लेदर रैप आपको यहाँ पे इसका स्टीयरिंग व्हील मिलेगा। यहाँ पे जाएंगे तो रेन सेंसिंग वाइपर्स के कंट्रोल्स, ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स के कंट्रोल्स, और ये रहा भाई इसका पूरा सेंटर कंसोल, एकदम लग्जरी सा। यहाँ पे मिलेगा चौदह इंच इसका बड़ा सा इंफोटेनमेंट सिस्टम। ये देख रहे हैं ना, आपकी गाड़ी जहाँ पे खड़ी, मतलब आप जहाँ पे ना उसकी लोकेशन दिखाई देगी, इंडिया के आप जिस भी कोने में रहेंगे, ये काफ़ी सही से रहेगा। एंड और भी आपको दिखा इसमें क्या कुछ फीचर्स मिलेंगे। इस तरह बड़ा सा रहेगा पूरा टैबलेट समझिए, बड़ा सा थ्री सिक्सटी व्यू कैमरा। और यहाँ पे इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी आपको एचडी टाइप की आपको देखने को मिल जाएगी। एंड इसके अलावा आप इसको थ्री डी में देखना है, आप किसी तरह से भी देख सकते हैं, हर एंगल से काफ़ी सही से आपको दिख जाएगा इसका पूरा व्यू। एंड और भी आपको इसमें काफ़ी सारे फीचर्स मिलेंगे, तो इसको आपको बैक करके दिखाते हैं। एंड इसमें एम्बिएंट लाइटिंग मिलेगी ना, उसके भी काफ़ी सारे आपको ऑप्शन रहते हैं। आप कोई भी कलर यहाँ पे लगा सकते हैं, hello M G, please change the colour, ये वो जो भी बोलेंगे ना भाई, सारे यहाँ पे बढ़िया से वर्क करेगा। तो इस तरह बढ़िया से रहता है। अभी दिखाते हैं, देख रहे हैं ना, काफ़ी सारे यहाँ पे सेटिंग्स वगैरह दी गई। अंदर जाएंगे ना तो काफ़ी डिटेल इसका रिव्यू हमें वीडियो बनाना पड़ेगा, because इसमें एम्बिएंट लाइटिंग हो गई, कितने परसेंट सनरूफ खोलनी है, वो सब यहाँ से आप इसमें ऑपरेट कर पाएंगे। एंड अगर आप मान लीजिए एसी वाला पूरा टेम्परेचर वगैरह सेट करना है तो उसका देखेंगे इसी में सब आपको मिलेगा। एयर प्यूरीफायर भी आपको इसमें दिया जाता है। तो ये देखेंगे एसी का आपको टेम्परेचर, फैन स्पीड, जो भी इन्फॉर्मेशन है ना, सारी यहीं से आपको दिखेगी, यहीं से आप इसको सेट कर पाएंगे। एंड ये सबसे बढ़िया आपको मिलेगा इस सेगमेंट का, जैसे कितनी परसेंटेज आपको सनरूफ खोलनी है, आप यहीं से इससे खोल पाएंगे। नीचे यहाँ पे बढ़िया से देखेंगे wireless charging, I mean wireless charger आपको दिया गया है। यहाँ पे देखेंगे वेंटिलेटेड इसके कंट्रोल्स और काफ़ी सारे। ये रहा इसका सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन, यहाँ पे वेंटिलेटेड सीट्स एंड और देखेंगे ट्रैक्शन, हैज़र्ड लाइट का स्विच, काफ़ी सारे कंट्रोल्स। देन यहाँ पे देखेंगे जो आगे सेंसर्स मिलते हैं उनको ऑन ऑफ करने का स्विच, यहाँ पे दो ग्लास होल्डर्स, ये रही इसकी manual hand brake, arm rest, इसमें भी बढ़िया से स्पेस एंड बारह वोल्ट का चार्जिंग आउटलेट यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो भी देखिए आपको प्रॉपर दिख रहा होगा, फ्लैश ऑन कर दिया तो ये रहा भाई। इसमें अपना छोटा मोटा सामान रखना चाहे वो भी रख सकते हैं। तो इसको भी करेंगे बंद। इधर का पूरा डोर पैनल पूरा लेदर टच आपको यहाँ पे दिया गया है। और ये रहेगा यहाँ पर लेदर टच, यहाँ पे भी फ्रंट डैशबोर्ड में सिक्स एयरबैग्स आपको मिल जाते हैं। एंड ये काफ़ी सही सा रहने वाला है। विजिबिलिटी आप देख सकते हैं, बोनेट वगैरह पे विजिबल होगा आपको। ग्लव बॉक्स कुछ इस तरह रहने वाला है, इसमें अपने डॉक्यूमेंट जो भी सामान रखना हो रख सकते हैं। ऊपर आएंगे auto dimming I R V M, sun glass holders. अब दिखाते हैं भाई वॉइस कमांड से इसकी सनरूफ खोल के, तो भी देखिए।
I'm here.
Hello M G, open the sunroof.
तो ये काफ़ी अच्छे आपको यहाँ पे फीचर्स मिल जाते हैं। वॉइस कमांड से अपनी सनरूफ को खोल सकते हैं, hello MG open the sunroof, hello MG change the colour, ambient lighting. तो इस तरह काफ़ी सारे आपको यहाँ पे कमांड्स मिल जाएंगे जिसे आप ऑपरेट कर पाएंगे। तो अभी इसको कर देते हैं मैनुअली बंद। फीचर्स के नाम पे भाई पूरा यहाँ पे भंडार रहने वाला है इस MG Hector में। बाकी यहाँ पे सेटिंग अरेंजमेंट भी प्लस पॉइंट है भाई, सारे मिल जा रहे हैं। यहाँ पे देखेंगे इसकी लाइट्स वगैरह, माइक वगैरह सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दी गई हैं। एलईडी लाइट्स रहेंगी। इधर आएंगे सनवाइजर में तो यहाँ पे बड़े सा वैनिटी मिरर लाइट वगैरह रहेंगी। इधर इसका ग्रैब हैंडल एंड सारे यहाँ पे एयरबैग्स की ब्रांडिंग देख सकते हैं पिलर्स वगैरह में भी। इधर आएंगे तो यहाँ पे भी बड़े सा वैनिटी मिरर लाइट्स वगैरह सनवाइजर में। तो अंदर से पूरा बड़ा लग्जरी फील आने वाला है इस कार में। पीछे का इस तरह दिखेगा केबिन। तो अभी पीछे आपको सेकंड वाली रो पे बैठ के दिखाते हैं। एंड अगर आपको एडास वाले फीचर चाहिए तो आपको इसके लिए जाना पड़ेगा इसके पेट्रोल ऑटोमेटिक वेरिएंट में। एंड अगर आप इसका लेफ्ट या राइट कोई भी इंडिकेटर देंगे ना, गाड़ी को टर्न करेंगे तो यहाँ पे कैमरा ऑन होकर उसका डिस्प्ले आपको इंफोटेनमेंट में देखने को मिल जाएगा। तो अभी आते हैं कार के बाहर। तो भाई इस सेगमेंट के हिसाब से काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहता है इस MG Hector का। पिलर्स रहेंगे यहाँ पे ब्लैक फिनिश में। सेकंड वाले रो पे बैठ के देखते हैं कितना कुछ स्पेस रहेगा। तो यहाँ पे दिखाया था ना मैंने अभी आपको पूरा फोल्ड करके, आराम से भाई दो बंदे लेट जाएंगे। तो अभी इनको पहले करेंगे सीधा, तभी आपके समझ में आएगा, आइडिया लगेगा कैसे यहाँ पे comfort leg room knee room मिल रहा है। सीट्स यहाँ पे एक नंबर की भाई रहने वाली, पूरा कंफर्टेबल होकर आप लोग बैठेंगे। अभी रिक्लाइन एंगल अभी और सेट हो जाएगा बिकॉज यहाँ पे रिक्लाइन का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। बैठ के आपको दिखाते तब समझ में आएगा। तो बैठने के बाद सीट को थोड़ा रिक्लाइन करते हैं एंड ये वाली सीट भी यहाँ पे कर देते हैं सीधी, ताकि समझ में आएगा पूरा इसका सिटिंग अरेंजमेंट। बाकी अभी बाहर निकल के एक बार आपको इसका पूरा व्यू दिखाते हैं। इस तरह रहेगा रिक्लाइन एंगल काफ़ी अच्छा सा एडजस्टेबल, यहाँ पे हेडरेस्ट रहेंगे, आर्मरेस्ट भी दिया गया है। तो अब बैठते पहले बैठ के दिखाते हैं आपको इसका leg room knee room. Dashboard काफ़ी अच्छा सा रहेगा, बड़ा सा इंफोटेनमेंट। यहाँ पे बड़ी सी इसकी मून रूफ, यहाँ पे रहेंगे रियर एसी वेंट्स, नीचे जाएंगे तो स्पेस एंड यूएसबी का पोर्ट। और ये देखिए भाई साहब लेग रूम नी रूम एकदम गजब का रहने वाला है। यहाँ पे पॉकेट्स भी रहते हैं, इधर का डोर पैनल, यहाँ पे ग्रैब हैंडल एंड हुक रहेगी, इसके एलईडी लाइट्स, यहाँ पे एयरबैग्स की ब्रांडिंग पिलर्स में। पीछे का इस तरह देखिएगा बॉडी स्पेस भी काफ़ी अच्छा सा है। सिक्स सीटर सेवन सीटर में जाएंगे तो आपको थर्ड रो भी मिल जाएगी, एडजस्टेबल हेडरेस्ट, यहाँ पे आर्म रेस्ट, दो ग्लास होल्डर्स, पोजीशनिंग उनकी काफ़ी अच्छी से रखी गई है। तो अंदर से तो भाई पूरा आपको लग्जरी फील आने वाला है इस कार के अंदर। एंड यहाँ पे सेकंड वाली रो पे तीन लोग तो आराम से बैठ जाएंगे, बाकी सिक्स सीटर कैप्टन सीट का ऑप्शन लेना चाहे तो उसका भी ऑप्शन यहाँ पे दिया जाएगा इस कार में। इधर ग्लॉस्टर का ऑप्शन भी आपके पास है। एंड अब बात करेंगे इसके इंजन स्पेक एंड प्राइसिंग के बारे में। तो आप इसका देख रहे थे दो हज़ार CC turbocharged diesel engine option, जिसमें आपको सिर्फ मैनुअल का ऑप्शन मिलेगा। पावर आउटपुट आपको उसमें मिल जाती है वन सिक्सटी एट बीएचपी की पावर, तीन सौ पचास न्यूटन मीटर का टॉर्क, समथिंग पंद्रह का माइलेज। पेट्रोल में जाएंगे तो आपको पंद्रह सौ सीसी का मिलता है, जिसमें आपको वन फोर्टी वन बीएचपी की पावर, दो सौ पचास न्यूटन मीटर का टॉर्क, समथिंग बारह का माइलेज देखने को मिल जाएगा इस कार में। वारंटी आपको उसमें दी जाती है पाँच साल अनलिमिटेड किलोमीटर की एंड इसी के साथ रोड साइड असिस्टेंट भी आपको देखने को मिल जाएगा। सेफ्टी फीचर्स में आपको ABS with EBD, six airbag, traction control, hill assist, brake assist, ESP, TPMS, three sixty camera, speed alert system, seat belt warning and reverse parking sensor, reverse parking camera जैसे काफी फीचर्स मिल जाएंगे इस कार में। सो यही था आज का हमारा वीडियो इस MG Hector पे। And special thanks MG Lucknow जिन्होंने वीडियो कवर करने का मौका दिया। इनके सारे कॉन्टैक्ट डिटेल आपको यहाँ पे एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगी। सो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दें एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।